Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi maths classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे जो हमारा चैप्टर नंबर 14 है Class-6 में, चैप्टर नंबर 14 Constructions, उसमें हम उसकी वर्कशीट नंबर 1 करेंगे और उसका क्वेश्चन नंबर 1। ये आपका कंस्ट्रक्शन बेस्ड है, तो यहाँ पर आपको ज्योमेट्री बॉक्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। बिना ज्योमेट्री बॉक्स के तो आप ये वाला चैप्टर नहीं कर सकते हैं। इससे पहले मैंने आपको 3 वीडियोस प्रोवाइड की हैं जिसमें मैंने आपको जो इसके बेसिक क्वेश्चन हैं वो आपको करवाए थे। अब यहाँ पर हम करते हैं question number 1। Draw a line segment X Y equal to 8 centimetre using compasses and ruler constructed its perpendicular bisector. अब हमें देखो इसमें क्या करना है, पहले तो हमें 8 सेंटीमीटर का लाइन सेगमेंट लेना है, ठीक है, और उसके बाद कंपास और रूलर का यूज़ कर कर हमें उसे क्या परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमें ड्रॉ करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ ड्रॉ करेंगे 8 सेंटीमीटर का लाइन सेगमेंट, ठीक है। आपको स्केल की ज़रूरत है, तो सबसे पहले हम 8 सेंटीमीटर, उम, का लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाऊंगी कि 8 सेंटीमीटर का लाइन सेगमेंट कैसे हम ड्रॉ करेंगे। आपको 0 से स्टार्ट करके कहाँ तक लेकर आना है, 8 सेंटीमीटर तक, ठीक है। यहाँ पर ये आपका 0 है और यहाँ तक आपका 8 सेंटीमीटर है, ठीक है। Draw a line segment of 8 centimetre, ठीक है। आपने 8 सेंटीमीटर का यहाँ लाइन सेगमेंट ड्रॉ करना है, पूरा 8 तक होना चाहिए, ना ही थोड़ा आगे ना ही थोड़ा पीछे, ठीक है। तो ये आपका आ गया है लाइन सेगमेंट। और इन्होंने बोला है draw a line segment X Y, ठीक है। उन्होंने बोला है कि आपको जो इसका नेम है वो क्या है, draw a line segment X Y equal to 8 centimetre. तो यहाँ पर इस पॉइंट का नेम आप रखेंगे एक्स और इस पॉइंट का आप नेम रखेंगे वाई, ठीक है। तो हमने यहाँ पर 8 सेंटीमीटर का लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर दिया है। यहाँ पर लिखना भी है कि ये 8 सेंटीमीटर है, ठीक है। अब उसके बाद इन्होंने कहा है using compasses and ruler construct its perpendicular bisector. अब हम इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। मैं आपको बता दूं कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होता क्या है। परपेंडिकुलर लाइन सेगमेंट, अ, आपका क्या होता है कि <clears throat> आपको एक यहाँ पर, अ, लाइन सेगमेंट मतलब एक यहाँ पर इस तरीके से यहाँ से बीच में आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है जो, अ, इसको, अ, देखो यहाँ लिखा हुआ है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। पहली चीज़ तो है कि वो उसके परपे-, परपेंडिकुलर हो। परपेंडिकुलर का मतलब होता है एक ऐसी लाइन जो यहाँ पर कितने डिग्री का एंगल बनाती हो। परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री, वो यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बनाएगी। और बाइसेक्टर का मतलब होता है बाइसेक्ट, मतलब जो इसको 2 इक्वल पार्ट में, अ, बाई मतलब टू, टू इक्वल पार्ट्स में इसको क्या कर दे, डिस्ट्रीब्यूट कर दे, ठीक है। तो हमारा, उम, क्या होता है, अ, जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होता है वो उसको 2 इक्वल पार्ट्स में उसको डिवाइड करता है, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपनी कंपास लेनी है, उसमें पेंसिल अच्छे से लगा लो और टाइट होनी चाहिए, लूज़ ना हो, ठीक है। पेंसिल को अच्छे से शार्प करो। अब आपको क्या करना है, आपको एक्स पॉइंट पर आपको एक्स पॉइंट पर आपको कंपास की ये जो आपकी जो नीडल वाली ये टिप होती है, ठीक है, सुई वाली ये जो टिप होती है, इसको यहाँ पर रखना है, ठीक है, इस तरीके से। और आपको आधे से ज़्यादा, मोर देन हाफ, ठीक है, आपको पता है देखो इतना पूरा ईट है तो इस इतना सा हाफ होगा, आप अंदाजे से ले सकते हैं, ठीक है, आधे से थोड़ा सा ज़्यादा लेना है आपको, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक्स पॉइंट पर रखें और मोर देन हाफ, यहाँ तक का आपका हाफ हो रहा होगा, अंदाजे से करना है, ठीक है, अंदाजे से आधे से थोड़ा सा ज़्यादा, ठीक है, मैंने ले लिया यहाँ पर आधे से थोड़ा ज़्यादा। आप इसको आधे से थोड़ा सा ज़्यादा ओपन करेंगे, ठीक है, मैंने इसको ओपन कर लिया। अब आप एक्स को सेंटर ले लो, सेंटर मतलब जहाँ पर हमें अपनी कंपास की जो ये नोक वाली है ये रखना होता है, ठीक है। तो आप मैंने इसको एक्स पर रखा। अब आपको दो आर्क ड्रॉ करनी है, ड्रॉ टू आर्क्स, ठीक है। एक तो आपको ये जो आपका लाइन सेगमेंट है, एक तो इससे ऊपर आर्क लगानी है और एक इससे नीचे, ठीक है। एक्स पर रखा, एक बार यहाँ पर ऊपर की तरफ, ठीक है, और एक बार यहीं पर ऐसे एक्स पर ही रखा रहने देना, एक बार नीचे की तरफ, ठीक है। हमने आर्क लगा दी है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आप जितनी आपकी कंपास पहले से ओपन थी उसको उतना ही रहने देंगे, कम ज़्यादा नहीं करेंगे। पॉइंट वाई के ऊपर रखेंगे। इस जो पहले आपकी जो प्रीवियस आर्क्स हैं, ये दो आर्क आपने पहले लगाई है ना, इन प्रीवियस आर्क्स को आप दोबारा से यहाँ पर वाई पर रख, अब की बार वाई को सेंटर लेना है और इनको क्या करना है, कट। देखो एक बार इसको कट कर चुकी हूँ मैं और एक बार ऐसे नीचे भी, ठीक है। तो आपके यहाँ ये टू आर्क्स है, इन्होंने यहाँ ऊपर कट किया है और ऐसे ही यहाँ पर भी ये जो टू आर्क्स हैं आपकी, इन्होंने यहाँ पर नीचे कट किया है, ठीक है। अब आप जहाँ ये जो पॉइंट आए हैं आपको इनको नेम देना, कोई भी नेम लिख सकते हैं आप, यहाँ इसको ए दे दें, ठीक है। इस पॉइंट को आप नेम दे देंगे बी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको ए को बी से ज्वाइन करना है। आप स्केल ले लें, स्केल को इस तरीके से रखें कि जो आपको ए, ए पॉइंट और बी पॉइंट, ठीक है, वो बिल्कुल उस स्केल के साथ हों। और आप यहाँ पर क्या करोगे, आपको यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर देनी है, ठीक है। आप यहाँ से क्या कर देंगे, यहाँ पर ऐसे रख के एक ऐसे लाइन ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। एरो का सिंबल ऊपर बनाएंगे, एरो का ही सिंबल हम कहाँ बना देंगे, नीचे, ठीक है। तो ये आपका क्या आएगा, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। चाहें तो आप इसको बस यहाँ तक ए से बी तक भी मिला सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको पूरा आगे तक भी बढ़ा सकते हैं। तो ये आपका हो जाएगा, ठीक है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आ जाएगा ये आपका, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये यहाँ पर ये आपके जो पहले लाइन सेगमेंट था एक्स वाई, और ये जो आपने यहाँ पर ये आप इसको लाइन सेगमेंट भी कह सकते हो, कहाँ से कहाँ तक, पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ से छुपा दूँ अगर इस तरीके से, तो पॉइंट ए से लेकर पॉइंट बी तक, देखो पॉइंट से स्टार्ट हो और पॉइंट पर ही ख़त्म हो जाए तो वो तो लाइन सेगमेंट ही होता है, ठीक है। मैं कह रही हूँ लाइन सेगमेंट ए बी, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो गया, मीन्स यहाँ पर ये आपका ये 90 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो आप इसको यहाँ पर इस तरीके से आप स्केल की हेल्प से ही करें, ऐसे हाथ से ना लगाएं, ठीक है। यहाँ पर स्केल की हेल्प से ही यहाँ पर, क्योंकि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर और परपेंडिकुलर का मतलब होता है जो 90 डिग्री का बनाए, ठीक है। तो यहाँ पर इसने 90 डिग्री का एंगल बनाया और किस पॉइंट पर बनाया, यहाँ पर इस पॉइंट को आप नेम दे दोगे ओ, ठीक है। तो अब आप, इन्होंने यही बोला था ना कंस्ट्रक्ट इट्स परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है। तो ये जो आपका ए बी है, A B is perpendicular bisector of X Y, ठीक है। तो यहाँ से मैंने आपका इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करवा दिया है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर वन हो गया है, ठीक है। अब इसको मैं आपको थोड़ा सा वेरीफाई करवा के बता देती हूँ, यहाँ पर इसका एंगल 90 आया भी है या नहीं। आप अपने यहाँ पर इस तरीके से बीच में सेट करें प्रोटेक्टर को, अब आप देखेंगे बिल्कुल एग्जैक्ट, ठीक है, पूरा ऐसे 90 पर मिला है जाके, ठीक है, 90 पर जाकर मिला, मतलब ये, ये 90 degree का एंगल बना दिया। अब आपको देखना कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है या नहीं, मतलब इसने हाफ हाफ पार्ट में डिवाइड किया है या नहीं किया है। तो आप एक्स से लेकर ओ तक मेज़र करेंगे तो देखें यहाँ पर कितना आया है, ये आपका पूरा एट सेंट, एक सेकेंड, तो यहाँ देखिए एक्स से वाई तक हमारा पूरा एट सेंटीमीटर था। तो अब आप यहाँ से देखेंगे कि एक्स से लेकर ओ तक ये आपका पूरा वन ज़ीरो से फोर, मतलब इधर भी फोर सेंटीमीटर आया है, ठीक है, और ओ से वाई तक देखेंगे यहाँ पर भी फोर सेंटीमीटर आया, मीन्स इसने पूरा बिल्कुल अच्छे से इसको बाइसेक्ट कर दिया, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को subscribe करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.